नमस्कार दोस्तों, क्या 2024 में मोदी सत्ता की विदाई का वक्त करीब आ गया है? क्या इस बात का आभास आरएसएस को बड़े सलीके से हो गया? क्योंकि आरएसएस ने बहुत सारे सर्वे कराए और उन तमाम सर्वेज में तमाम बातें आई। शायद यही वजह है कि आरएसएस ने अब अपना गैर राजनैतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन का चोला उतार फेंका है। जो उन्होंने एक खाल ओढ़ रखी थी कि वो सांस्कृतिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, सेवा करते हैं, समाज के लिए वो करते हैं, उसको उतार के उन्होंने राजनीतिक चेहरा दिखा दिया। और वो अब सीधे तौर पे भारतीय जनता पार्टी, narendra modi सरकार की का प्रचार करने लगे, उसके गुणगान करने लगे। जब 1925 में आरएसएस बना था, उसके एक साल बाद वो उनके बुद्धिजीवी मिलकर के अपना नाम तय कर पाए थे, एक साल की कड़ी मशक्कत के बाद। और ये वो लोग थे जो कांग्रेस से नाराज होकर के आए थे कि कांग्रेस तो सेकुलर है और सेकुलर में हम कैसे रह सकते। तो उन लोगों ने यह तय किया था। और उसके बाद में संगठन बनाने के बाद में इन्होंने चाहे हिंदू महासभा को के रूप में पूरी लड़ाई लड़ी हो राजनीतिक, या जनसंघ के रूप में लड़ी हो, या जनता पार्टी के रूप में लड़ी हो, या जनता दल और भारतीय जनता पार्टी के रूप में लड़ी हो, लेकिन इन सब में भी उन्होंने कभी भी अपना चेहरा मुखौटा उतारा नहीं था। लेकिन अब narendra modi ने शायद मजबूर कर दिया है कि उन्होंने अपना मुखौटा चोला उतार के फेंक दिया है। यह बात मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं, क्योंकि विजयदशमी यानी दशहरे के दिन उनका जन्म हुआ था, इसलिए उस दिन नागपुर में सरसंघ चालक एक भाषण देते हैं और उसमें सांस्कृतिक, सामाजिक और सारी बातें, अपने एजेंडे की बातें करते हैं, लेकिन राजनीतिक कभी नहीं करते थे, कभी भी किसी को विश्वगुरु नहीं बनाते थे। लेकिन अब वो बनाने लगे। जब वो यह बनाने लगे तो सवाल उठता है कि आखिर ऐसी वजह क्या पैदा हो। मोदी और उनकी डबल इंजन की सरकारें चहुओर भ्रष्टाचार से घिरी हुई है। धीरे धीरे पूंजीपतियों का नेक्सस और घोटाले सामने आ रहे हैं, मोदी सरकार के भी आ रहे हैं और उनकी डबल इंजन की सरकारों के भी आ रहे हैं। तमाम सारे जब ये घोटाले आते हैं, सब कुछ आते हैं, तो खुद narendra modi और उनकी पूरी भारतीय जनता पार्टी जिन्हें सबसे महाभ्रष्ट बताती है, उन्हीं सबको जब वो भाजपा में आ जाते हैं या भाजपा के सहयोगी बन जाते हैं तो साहब वो पाक साफ हो जाते हैं और सारे आरोप धुल जाते हैं, वो इतने साफ सुथरे हो जाते हैं। तो यह है मौजूदा भारतीय जनता पार्टी आरएसएस का चेहरा। आज इस बात को करने के पहले मैं बात करूंगा, हमने देखा है लगातार कि किस तरीके से ईडी का, सीबीआई का, इनकम टैक्स का और सबका विरोधी दलों पर इस्तेमाल होता है, लेकिन जिस तरह से अब हो रहा है वह देख के लगता है ये डर का कारण। क्यों? क्योंकि जब कोई दल बड़ा मजबूत होने लगता है और लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को हरा देगा तो उस पर छापे पड़ने लगते हैं। आज भी ऐसा ही हुआ। राजस्थान में जब तक लग रहा था कि गहलोत इतने मजबूत नहीं है तब तक कोई कार्रवाई नहीं, लेकिन जैसे ही लगा कि अब गहलोत भाजपा को हरा देंगे और भारतीय जनता पार्टी में आपस में इतनी मारकाट मची है कि वो भी इसका कारण बनेगी, तो ऐसी स्थिति में ईडी के छापे पड़ना शुरू हो गए और राजस्थान कांग्रेस के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के घर पर आज ईडी ने छापा मारा। क्यों मारा पता नहीं, वो मंत्री नहीं है, वो कुछ नहीं है, लेकिन उनके यहां छापा मारा। उसके अलावा एक निर्दलीय विधायक हैं ओम प्रकाश हुडला, उनको भारतीय जनता पार्टी बड़े लंबे समय से अपनी पार्टी में शामिल कराने की कोशिश कर रही थी, अंततः वो कांग्रेस में शामिल हो। भाजपा को धक्का लगा, मोदी को धक्का लगा और उनके यहां भी छापा पड़ गया। हालांकि अभी ईडी ने नहीं बताया क्यों छापा मारा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद हैं, वो बता रहे हैं कि छापा इसलिए मारा गया है कि पेपर लीक का मामला है। यानी भाजपा के नेताओं को पहले ही पता होता है क्यों छापा मारा जा रहा है, क्या बनाया जाएगा, क्या बयानबाजी होगी और ये सब चीजें हैं। तो चलिए उनको बनाया, उनको टारगेट हो गए। अब उसके साथ साथ अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत के यहां भी ईडी ने एक समन भेज दिया और कहा हमारे यहां हाजिर होइए। क्यों बुलाया है? क्योंकि उनके एक दोस्त हैं जिनका ट्राइडेंट होटल ग्रुप है उनके पिता का, और उसमें पीछे अभी छापेमारी हुई थी। उस छापेमारी के बाद में इन्होंने कहा ईडी ने कि सवा करोड़ रुपए का कुछ गड़बड़ है।
अब सवा करोड़ का फेरा का मामला बताते हैं। तो जब आप बताते हैं फॉरेन एक्सचेंज का, तो साहब होटल में विदेशी लोग ठहरते हैं और वो तमाम सारा पैसा एक्सचेंज कराते हैं, चीजें कराते हैं, इसमें कहीं कोई किसी से छिपा नहीं, ये लीगल। बहरहाल आपने उनके किया, जो भी किया अच्छा किया, उसमें तो कुछ नहीं आपने कार्रवाई कर पाए, कुछ नहीं मिला। लेकिन साहब अशोक गहलोत का बेटा उसका दोस्त है, तो कैसे उसके जरिए अशोक गहलोत को टारगेट किया जाए, उन्हें बदनाम किया जाए, इसके लिए उसे बुलाया गया। तब अशोक गहलोत इसी को लेके कहते हैं कि आप कुछ भी कर लो, हम कांग्रेस हैं, हम डरने वाले नहीं हैं, आप चाहे जितना छापा मार लो। आपको याद होगा अभी छत्तीसगढ़ में इसी तरीके से छापेमारी की गई थी। छत्तीसगढ़ में कार्यालय नहीं है, तो वहां पर एक किराए के मकान को लेकर के इन्होंने कार्यालय बना लिया है और सिर्फ कांग्रेस के नेताओं को टारगेट करके छापेमारी होती है, क्योंकि अडानी और उन सब पे जो बोलने का आता है वो ये लोग बोलते हैं। चलिए छोड़िए इस बात को। इसके बाद में मैं ये कहता हूं कि जिस तरीके से छापेमारी हो रही है, जिस तरीके से हो रहा है, उससे लगता है कि कितना आप डर गए, आपका डर साफ-साफ दिखाई दे। तो साहब मोहन भागवत इस बात को समझ गए कि सिर्फ भारतीय जनता पार्टी या RSS के बूते चुनाव नहीं जीता जा सकता है। तो इसमें आईएएस अफसरों का भी इस्तेमाल होगा, इसमें सेना का भी इस्तेमाल होगा, इसमें ईडी का भी इस्तेमाल होगा, इनकम टैक्स का भी इस्तेमाल होगा, सीबीआई का भी इस्तेमाल होगा, पुलिस का भी इस्तेमाल होगा, एनसीबी का भी इस्तेमाल होगा, डीआरआई का भी इस्तेमाल होगा, रेवेन्यू इंटेलिजेंस का भी होगा और तमाम दूसरी एजेंसियों का भी होगा और संवैधानिक संस्थाओं का भी होगा। तो इस तरह की पूरी भूमिका तैयार कर ली गई है और उसी के तहत ये छापेमारी हुई है। मोहन भागवत ने उस दिन विजयदशमी के दिन जो कहा वो अपने आप में है कि किस तरीके से उन्होंने एक साधने की कोशिश की सेकुलरिज्म के खिलाफ, यानी जो धार्मिक सद्भाव की नीति थी कांग्रेस की, उसके खिलाफ यह संगठन बना था। और अब वो कहने लगे कि मुस्लिम और ईसाइयों से अपने मतभेद भुलाकर आप उनके साथ हो जाइए, उनको साथ जोड़िए, उनको वो करिए। समझ लीजिए, यानी अब गांधी नेहरू की नीति पर आने के लिए विवश है, कांग्रेस की नीति पे आने पे विवश है। हालांकि संघ कभी भी खुद को राजनीतिक संगठन तो कहता नहीं था, फिर भी इस तरह की बात कर रहा है, तो इससे आप समझ सकते हैं। इसके बाद में उन्होंने rahul gandhi और कांग्रेस पर भी हमला बोला और उनको तमाम तरीके से कि ये जातियों का वो खत्म कीजिए, उपजातियों खत्म कर, सबको ही कहता है खत्म होना चाहिए, कोई ऐसा नहीं। लेकिन जातियों में बांटना, जातियों में बताना, ये करना तो ये भाजपा नहीं है कि हम आदिवासी को राष्ट्रपति बना रहे हैं, हम दलित को राष्ट्रपति बना रहे हैं, हम पिछड़े को यहाँ बना रहे हैं, हमारा पिछड़ा प्रधानमंत्री हमने बनाया, इसका मतलब जबकि वो पिछड़े नहीं है। उन्होंने खुद ही अपनी जाति को पिछड़ा घोषित किया मुख्यमंत्री रहते हुए। तो आप समझ सकते हैं, तो इस तरह से आप RSS को लगा कि सत्ता तो निकल जाएगी। तो साहब rahul gandhi की जातिगत जनगणना की बात से डर गए। आपको याद होगा 2011 में मनमोहन सिंह सरकार थी, rahul gandhi और सब लोगों के उस पे ये जातिगत जनगणना हुई थी। उसका डाटा जब रिलीज होने की बारी आई तब तक सरकार बदल चुकी थी और बदलने के बाद मोदी सरकार वो डाटा को दबा गई, उसने जारी नहीं किया। नतीजतन वो सामने नहीं आ पाया। लेकिन सबसे पहले हिंदुस्तान में जातिगत जनगणना कांग्रेस ने कराई और उसके बाद अभी बिहार में हुई, नीतीश कुमार और कांग्रेस और सबकी मिलीजुली सरकार है आरजेडी की, उसने कराई। उसमें जो डाटा निकल के आया उसके बाद लगा नहीं इसका बहुत जरूरी है, और इसी को लेकर rahul gandhi ने अब मुद्दा बनाया, कहा कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए और साथ-साथ जो है आर्थिक सर्वे भी होना चाहिए कि वास्तव में किसे मदद मिलनी चाहिए, यह बात आनी चाहिए, जिससे कि निचले से निचले व्यक्ति पे बैठा हुआ व्यक्ति ऊपर आए और वो आगे बढ़े। इसी को लेके उन्होंने जब चर्चा की तो इस पर चर्चा की उन्होंने किसके साथ, सत्यपाल मलिक के साथ में, जो भारतीय जनता पार्टी के पूर्व उपाध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और साथ में राज्यपाल रहे और तमाम जगह मंत्री। उन्होंने तमाम चीजों का बताया और खुलासा किया। उन्होंने कहा कि किस तरीके से आपके मन में कोई पद का भाव नहीं है, पद की लालच नहीं है, लेकिन तमाम नेताओं में पद का लालच होता है। तो ऐसी स्थिति में अब इन्होंने क्या कहा कि यदि मोदी निपट गया तो आप समझिए जो प्रचारकों की रईसी है, जो जिंदगी आज वो जी रहे हैं, ऐसे बड़ी बड़ी गाड़ियां और सब कुछ जो कारपोरेट हो गए हैं, वो खत्म हो जाएगा, पूंजीपतियों से मिलने वाला धन रुक जाएगा। और किस तरीके से मोदी सरकार ने जो नोटों पर उन्हें खेलने के लिए दे दिया है वो खत्म हो जाएगा। और जो नियुक्तियों का अधिकार आज RSS के हाथ में आ गया है, चाहे विश्वविद्यालय के कुलपतियों की नियुक्ति हो, प्रोफेसरों की हो, टीचरों की हो, और उसके बाद में प्रिंसिपलों की हो, या दूसरी तमाम तरह की संस्थाओं में जो नियुक्तियां हैं, आज उसका पैमाना एक बना दिया गया है, जहां पर भी डबल इंजन या मोदी सरकार है कि वो RSS से आई। तमाम राज्यपालों के यहां उनके ओएसडी के रूप में RSS के लोग बैठा दिए गए हैं, तमाम मंत्रियों के यहां बैठा दिए गए हैं, और वही वास्तव में तय करो। तो यह स्थिति, तब आप समझिए। तो इस तरह से तो इसको लेकर के बताया किसने, सतपाल मलिक ने, जो भारतीय जनता पार्टी, narendra modi और सबके बड़े खास रहे, उन्होंने बताया कि किस तरीके से पुलवामा की घटना का इस्तेमाल किया गया, किस तरीके से हमारे सैनिकों के जीवन से खेला गया सिर्फ चुनाव जीतने के लिए। ये वो व्यक्ति कह रहा है जो वहां का गवर्नर था उस वक्त। आप सोचिए कितना बड़ा सच कह रहा है और किस तरीके से झूठ बोला गया था। उनसे कहा गया था राज्य ही रहेगा और उसको केंद्र शासित करके कैसे क्या खेल किया गया, सब कुछ सामने। तो मोहन भागवत जो बताते हैं वो तो ऐसे ही बताते हैं कि जैसे सब चंगासी वाली स्टाइल, तो गुणगान करते हैं, विश्व गुरु बना देते हैं, जी ट्वेंटी का जिक्र करते हैं, वो करते हैं समृद्ध और सशक्त भारत की बात करते हैं, आर्थिक रूप से समृद्धि यानी दुनिया की तीसरी अर्थव्यवस्था की तरफ बढ़ते भारत की बात करते हैं, वो कहते हैं डिजिटल इंडिया बना दिया, वो कहते हैं स्टार्टअप कर दिया। नौकरी कहीं नहीं है, नौकरियों के लिए जगह नहीं है। कहते हैं आप खुद नौकरी दीजिए, नौकरी देने वाले बने। साहब बनेगा तब ना जब उसको वो स्थितियां होंगी, तो नौकरी क्या देने वाला बनेगा। इस देश को बेरोजगारी में, भुखमरी में, सब में आपने ढकेल दिया। उपलब्धियां बताते हैं और श्रेय लेते हैं सब चीजों का। किसका? कि खिलाड़ी पदक लेके आ रहे हैं तो साहब मोदी जी की कृपा है। जो जिस तरीके से वैज्ञानिक वो तमाम वो कर रहे हैं, प्रयोग कर रहे हैं, चंद्रयान जा रहा है, ये जा रहा है, तो साहब मोदी जी की कृपा है। राम मंदिर बन रहा है तो मोदी जी की कृपा है। और विरोधी दलों को क्या कहते हैं? विरोधी दलों को देश बांटने वाला कहते हैं। क्यों? वो मुद्दा उठाते हैं, कहते हैं सब कुछ अच्छा चल रहा है, सारी जातियां, सारे वो एक हो जा, एक हैं। तो साहब फिर मणिपुर में क्यों मार रहे हैं जाति और धर्म के नाम पे? क्यों ये हो रहा है? क्यों नूह में हिंसा कराई? क्यों ये सब कराया? लेकिन साहब अमृतकाल है, तो अमृतकाल क्यों कहते हैं? अमृतकाल में चौतरफा पूरी प्रगति हो रही, विकास हो रहा है, सब अच्छा ही अच्छा है। और अकंठ भ्रष्टाचार, बेतहाशा कर, जानलेवा बेरोजगारी, जातीय धार्मिक दंगे, आरएसएस वाद, पुलिस फायरिंग में मौतें, और ये ये सब जो, ये सब क्या उपलब्धियां नहीं है मोदी सरकार इनकी भी बताइए। लेकिन सब चंगासी तो कैसे बताएंगे? बताएंगे मोदी जी, मोदी जी के बिना कुछ नहीं हो सकता। भारत का डंका बज रहा है, मोदी जी का डंका बज रहा है, विश्व गुरु बन गए हैं। यह बता रहे हैं, यह बता रहे हैं कि सभी का किस तरीके से। तो अब rahul gandhi और उनकी नीतियों से इतना डरे कि जातिगत पे बहुत ज्यादा बात कर गए, धर्म पे। तो rahul gandhi की जो मोहब्बत की दुकान है उसका असर देखने को मिल गया। तो इस तरह से तो एक तरफ तो ये डर है, दूसरी तरफ भाजपा क्या खेल कर रही है कि किस तरीके से तमाम जो क्षेत्रीय दल है वो नहीं चाहते हैं कि कांग्रेस मजबूत हो, क्योंकि कांग्रेस मजबूत होने से भाजपा तो खत्म होगी ही होगी, क्षेत्रीय दल भी कमजोर हो जाएंगे। इसलिए क्षेत्रीय दलों को भड़काया जाए। उसका नतीजा आपने देखा अभी जब इंडिया गठबंधन हुआ था, पूरा सार्वजनिक तौर पे छपा था कि यह सिर्फ़ राष्ट्रीय चुनाव के लिए है, लोकसभा चुनाव। लेकिन अखिलेश इसी पे शोर मचाने लग गए कि साहब जिसके, और उसके बाद उन्होंने तमाम कैंडिडेट उतार दिए मध्य प्रदेश में, उतार दीजिए। जेडीयू ने अपने कैंडिडेट उतार दिए, उतार दीजिए। आम आदमी पार्टी पहले ही उतार चुकी है। यदि समझौता हुआ होता तो आम आदमी पार्टी कैसे उतारती? वो भी तो उसी टीम का हिस्सा है, लेकिन उसने भी उतार दिए। चलिए, सबने उतार दिए। क्यों? सपा असल में uttar pradesh में बड़े भाई की भूमिका में, लेकिन वो डरती है कि छोटा भाई मज़बूत हो गया तो बड़ा भाई कहीं कमज़ोर होगा। और आज उनके कारण जो उनको विपक्ष में भूमिका अदा करनी चाहिए थी, जो मुस्लिमों पे अत्याचार हुए, दलितों पे अत्याचार हुए, पिछड़ों पे अत्याचार हुए, तमाम सारी चीज़ें हुई, उन सब पे वो मौन साधे रहे। उनके पिता ने खुद 2019 में संसद में कहा था, हम चाहते हैं कि आप दोबारा प्रधानमंत्री बन के आए narendra modi के लिए। और उसके बाद में जिस तरह की भूमिका अदा की थी सपा ने, उससे वो संदिग्ध स्थितियों में थी। बहरहाल उस सत्ता में आए, दोबारा आ गए। और उसके बाद भी उन्होंने क्या किया, सब पर ईडी के छापे पड़ रहे हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष या उनके परिवार पर कोई छापा आज तक नहीं पड़ा। इससे आप समझ सकते हैं, जब से, जबकि आय से अधिक संपत्ति का मामला उन्हीं का था, सुप्रीम कोर्ट में था, और सुप्रीम कोर्ट में सीबीआई ने एफिडेविट दे करके ये वापस लिया मोदी सरकार की कृपा से 2019 के चुनाव के जस्ट पहले, जिससे कि वोट में मदद मिले। ये आप जान लीजिए। तो यह स्थिति है। चलिए, तो ये नहीं चाहते, इसलिए वो लड़ने जा रहे हैं। अब इतिहास क्या है, देखिए, नीतीश कुमार भाजपा के अटूट सहयोगी रहे हैं, ममता बनर्जी उसकी अटूट सहयोगी रही हैं, वो भी उसमें मंत्री रही हैं, और उसके बाद में शिवसेना रही है, अकाली दल रही, लेकिन अकाली दल आज खत्म सी हो गई है, उसकी अपनी हैसियत बड़ी बुरी हो गई है। इसके बाद में शिवसेना को जिस तरह से narendra modi ने तोड़ा और जिस तरीके से उद्धव ठाकरे और उनके परिवार पे हमला किया, उसके बाद में उद्धव ठाकरे ने उनसे दूरी बना ली और वो उनके साथ जाने वाले नहीं, वो जाने वाले नहीं। उन्हें कांग्रेस और एनसीपी का जो साथ मिला, उसके बाद में उन्होंने लिबरल हिंदुत्व की बात की जिसमें सबको समाहित किया जाता है, तो उसने चेहरा जो बदला उसके कारण उसकी स्वीकार्यता बढ़ गई और उनके प्रति लोगों की सिंपैथी भी। कांग्रेस और एनसीपी भी वहाँ है, तो एनसीपी को भी तोड़ दिया। हालाँकि शरद पवार कभी बीजेपी के साथ नहीं रहे, लेकिन वो कारपोरेट के साथ रहे, तो कारपोरेट वाले उनके जो रिलेशन है उसका, बहरहाल टूटने के बाद भी वो फायदे में है। उनके भतीजे जो फंसे हुए थे वो डिप्टी सीएम हो गए और केस आप जानते हैं खत्म हो जाते हैं। तो उस तरह के पाक साफ हो गए, मोदी जी ने पाक साफ कर दिया। इसके बाद में वो लगातार ढुलमुल रवैया रहता है तो आप उससे थोड़ा सा संदिग्ध रहता है उनका कैरेक्टर, लेकिन बाकी ठीक है। कांग्रेस की सदैव से लड़ाई भाजपा आरएसएस से रही है और वो आज तक कभी उनके साथ नहीं आए, लेकिन बाकी ये सब आए, चाहे सपा हो चाहे और दूसरे हो, सब ये रहे हैं, जनता पार्टी के रूप में हो चाहे जनता दल के रूप में हो, सब के रूप में ये लोग भाजपा के साथ रहे। आइए अब इसके बाद में ममता बनर्जी का मैंने आपको बताया, वो रही हैं, हालाँकि आजकल वो थोड़ा सा रुष्ट है पिछले चुनाव से, उसके बाद से वो कट ऑफ है, लेकिन वास्तव में कभी भी कोई चीजें हो सकती हैं और वो नहीं चाहती हैं कि कांग्रेस वहाँ मजबूत हो, ऐसी स्थिति में वो ढुलमुल रवैया अपना लेती है। इसी तरीके से नीतीश कुमार की स्थिति है, उन्हें जब लगता है कि कांग्रेस मजबूत होगी तो उन्हें नुकसान होगा और इसलिए वो भी नहीं चाहते। हालाँकि आरजेडी लालू यादव ने कभी भी दोगलापन नहीं किया है। इसके बाद आइए आप, जब आप आते हैं मध्य प्रदेश में, तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस ही है, राजस्थान में कांग्रेस ही है, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस ही है और तेलंगाना में बीआरएस है। बीआरएस से लड़ाई हो रही, बीआरएस भाजपा के साथ मिली हुई है और साथ में वो सपा से भी मिली हुई है और आम आदमी पार्टी से भी मिली हुई है। इसीलिए आम आदमी पार्टी और सपा वहाँ पर कोई बात नहीं करते हैं और कहते हैं हम उनके साथ। तो ऐसी स्थिति में अकेले कांग्रेस सबसे लड़ रही है। तो यहाँ पर भी मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस अकेले सबसे लड़ रही है, राजस्थान में भी अकेले सबसे लड़ रही है और इसी तरीके से वो वहाँ लड़ रही है। रही बात जो है मिजोरम में, मिजोरम में भी स्थिति है कांग्रेस ही लड़ रही है, बाकी सब जो है ढुलमुल रवैये में। तो इस तरह से जो माहौल है उस माहौल के बाद में आप ये समझ सकते हैं कांग्रेस लड़ रही है। आप इसको भी देखिए कि कांग्रेस को हराने के लिए गोवा तृणमूल कांग्रेस यानी ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी पहुँचती है और बनती हुई सरकार कांग्रेस की रह जाती है और भाजपा सरकार बना लेती है। उसके बाद वही जाते हैं गुजरात में, जो सशक्त विपक्ष के रूप में कांग्रेस होती है और बहुत थोड़ा अंतर होता है और लगता है इस बार कोई धक्का लग सकता है, लेकिन इनके लड़ने से क्या होता है, कांग्रेस के ये जो वोट काटते हैं वही वोट कांग्रेस के कम होते हैं और नतीजतन विपक्ष बहुत आधा अधूरा होता है और इनके जो जीत के आते हैं वो भाजपा के साथ चले जाते हैं। यह आप समझ लीजिए। इसके बाद आइए, इसी तरीके से अभी इंडिया गठबंधन बनने के बाद में जो छह राज्यों में उपचुनाव होता है उसकी सात सीटों पे, वहाँ पर स्थिति ये होती है कि उत्तराखंड की बागेश्वर सीट कांग्रेस जीतने की स्थिति में थी, वहाँ पर सपा का कैंडिडेट होता है जो वोट ले जाता है और कांग्रेस उत्ते से हार जाती है।
ये देख लीजिए। लेकिन कांग्रेस साथ देती है आजमगढ़। तो इस तरह की स्थितियाँ, तो ऐसी स्थिति में आप कहते हैं कि नहीं इंडिया गठबंधन के हिस्से हैं तो हमें राज्य में भी होना चाहिए था, तो साहब कर लेते हैं, किसने मना किया? तो आपने तो किया ही नहीं। और अब आप कह रहे हैं बसपा की स्थिति यह है कि वो सपा के साथ मिलकर लड़ी थी इसलिए दस सीटें जीती, अब उसकी हैसियत बिल्कुल नगण्य है और वो विश्वसनीय भी नहीं रह गई है। तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस का दलित और मुस्लिम में बहुत अच्छा वो बन रहा है और साथ साथ जो अन्य पिछड़ा वर्ग है उसमें वो मजबूत हो रही है। यादव भले सपा के साथ हो लेकिन बाकी सब कांग्रेस की तरफ देख रहे हैं विश्वास, जो भाजपा से दूर है। तो ऐसी स्थिति में कांग्रेस बहुत मजबूत है। तो कांग्रेस जिस तरह मजबूत हो रही है इन सबको दर्द हो रहा है। अब उड़ीसा के नवीन पटनायक कभी वो सदैव भाजपा के साथ रहे, जगन रेड्डी आंध्र प्रदेश सदैव भाजपा के साथ रहे। तो इस तरह की स्थितियां हैं और ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं, और बीआरएस जब जब जरूरत पड़ी भाजपा को उसके साथ रही। तो इस तरह से कांग्रेस पूरे देश में लड़ रही है भाजपा से, लेकिन ये लोग भाजपा से कितना लड़ रहे हैं नहीं लड़ रहे हैं वो अलग विषय है, ये कांग्रेस से जरूर लड़ रहे हैं और कांग्रेस को कमजोर करने में लड़े हैं, क्योंकि कांग्रेस कमजोर होगी तभी ये इनका नेटवर्क खड़ा हो। और इसमें पीछे से जो काम कर रही है वो आरएसएस काम कर रहा है, वो ईडी सीबीआई इनकम टैक्स और ये काम कर रहा है, वो डरा रहा है, और साथ में narendra modi का अपना खेल जो पूंजीवाद का है वो कर रहा है। तो इससे आप समझ सकते हैं ये चुनाव इतना महत्वपूर्ण, इसका मतलब है इस डर के साथ जब काम हो रहा है तो इसका मतलब है कांग्रेस मजबूत हो रही है, और कांग्रेस के मजबूत होने के डर के कारण ही इन्हें लगता है यदि ये चुनाव जीती तो 2024 में मोदी सत्ता से बाहर हुए, और यदि एक बार बाहर हो गए तो भाजपा आरएसएस सब खत्म हो जाएंगे। यही एक सत्य है। इस सत्य को समझने की जरूरत है, क्योंकि 2019 में जब भाजपा का सबसे अच्छा प्रदर्शन था तब वो सैंतीस परसेंट वोट पाई। सहयोगियों और सबके भी जोड़ लें तो भी वो 40 परसेंट नहीं पा पाई थी। लेकिन यदि कांग्रेस और सारे विरोधी दलों का जोड़ लें तो 60 परसेंट से अधिक थे। यानी यदि कांग्रेस मजबूत हुई और वो 60 परसेंट वालों के उसमें मजबूत होकर के आ जाती है तो उस स्थिति में ये इंडिया गठबंधन से जुड़े हुए क्षेत्रीय दल वो सौदेबाजी नहीं कर सकेंगे, और सौदेबाजी नहीं कर सकेंगे तो भारतीय जनता पार्टी 100 परसेंट हारेगी और कांग्रेस इंडिया गठबंधन जीतेगा। इसलिए डरे हुए हैं, आरएसएस, मोहन भागवत, narendra modi और सब, और उन्हें लग रहा है कि बाजी हाथ से निकल रही है, इसलिए अब ये चोला फेंको और असली में आ जाओ कि हाँ हम ही हैं वास्तव में। या फिर उनका डर है, वो मोदी से इतना डर गए हैं कि मोहन भागवत इतना डर गए हैं कि अब ये नहीं बोलेंगे तो पता नहीं क्या होगा। इससे आपको समझने की जरूरत। जय।